दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसे आसान सी लेकिन बहुत ही सुंदर दिखने वाले केक की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे हम बड़ा भी बनाएँगे, छोटा भी बनाएँगे, घर में मिक्सी, कटोरी और घर वाली चीज़ों को यूज़ करते हुए बनाएँगे बहुत कम सामान के साथ। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। ये है eggless zebra cake की रेसिपी, जिसमें इस तरीके से ज़ेबरा की तरीके से धारियाँ पड़ेंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है मिक्सर ग्राइंडर, उसमें डालना है डेढ़ कटोरी के जितना जो हमारी नॉर्मल चीनी होती है उसे आप डायरेक्टली डाल दें, चीनी के दाने वाली चीनी, मतलब एकदम पिसी वाली नहीं, क्योंकि फाइनली हमने पीसना ही है। इसमें डालेंगे एक कप के जितना रिफाइंड ऑयल। यहाँ पे मैंने सोयाबीन का तेल इस्तेमाल किया है, जो रिफाइंड ऑयल आता है वो वाला। साथ में एक कप के जितना दूध। दूध नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि ठंडा गर्म, नॉर्मली लें। साथ में दो चम्मच के जितना वाइट विनेगर, कोई सा भी सिरका वाइट वाला, ये बहुत ज़रूरी है, बाद में मैं रीज़न समझाऊंगी क्यों। अगर आपके पास नहीं है तो दो चम्मच के जितना आप नींबू का रस डाल सकते हैं इसकी जगह। सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड करना है। आपको लग रहा होगा कि मिक्सचर काफ़ी ज़्यादा पतला होगा, लेकिन ये देखिए जो हमने तेल डाला था, दूध डाला था, एक तरीके से जो मेयोनीज़ वाला टेक्सचर होता है ना, बिल्कुल वो वाला टेक्सचर का आपका ये ब्लेंड बन के तैयार हो जाएगा, जो कि हमारे केक को सुपर मॉइस्ट एंड फ्लफ़ी बनाएगा। अब इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून के जितना वनीला एसेंस फ्लेवर के लिए। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा वेट मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को शिफ्ट करेंगे, लेकिन पहले से अच्छे से एक बार ब्लेंड कर लें, क्योंकि चीनी पिसी नहीं थी, हमने सारी चीज़ों को डाला तो वो भी अच्छे से घुल चुकी है दोस्तों, तो ऐसा कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो देखा मैंने घर की चीज़ें अभी तक यूज़ की हैं। ये अच्छे से घुल गया है। अब इसके ऊपर डाल देंगे हम छन्नी, और छन्नी में हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट को डाल के छान लेंगे। छान के डालना बहुत ज़रूरी है, उससे एक एयर इनकॉर्पोरेट होती है आपके केक में। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी या दो कप के जितना आप मान के चलो मैदा लिया है। इसमें आधा छोटा चम्मच के जितना बेकिंग सोडा और एक चम्मच के जितना बेकिंग पाउडर डालेंगे। जो बेकिंग पाउडर वाला मेरा चम्मच था वो हाफ़ टी स्पून के जितना था, तो इसलिए दो बार डाला मैंने। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। वैसे तो केक में हल्का सा नमक जाता है, लेकिन बहुत सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट आती है कि उन्हें नमक का टेस्ट पसंद नहीं, तो इस वजह से आप लोगों के लिए मैंने डाला नहीं आज। बस सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे और सिंपली आपको हैंड विस्क की मदद से या फिर आप चम्मच या स्पैचुला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये केक इतना आसान है, इसे अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। दोस्तों इस केक में टोटल जितना दूध लगेगा, अभी तो मैंने एक कप के जितना डाला, अभी जब इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे इस बैटर को, तो वापस से हमें तीन से चार चम्मच के जितना फिर से डालना पड़ सकता है, इसलिए थोड़ा सा दूध एक्स्ट्रा लेके रखें। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका टेक्सचर ऐसा होना चाहिए, बीच में लम्प्स नहीं होने चाहिए, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लें।
अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें विनेगर डालना क्यों ज़रूरी है। दोस्तों, विनेगर एक तरीके का सिट्रिक एसिड होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर नहीं हो तो आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर है तो ज़रूर डालें। इसमें सिरके का कोई टेस्ट नहीं आने वाला, सच्ची बता रही हूँ, आप ट्राई करके देखना। इसमें सिरका डालने पे जो हमने इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा डाला है, उससे रिएक्ट करके जब ये केक बेक होगा ना तो उसमें बबल्स बनेंगे। इससे, इसकी वजह से आपका जो केक है काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगा। अब यहाँ पे बैटर को मैंने आधा हिस्से में डिवाइड कर लिया और उसमें मैंने डाल दिया एक चौथाई कप के जितना कोको पाउडर, साथ में दो से तीन चम्मच के जितना ये नॉर्मल दूध है, बचा के रखा था मैंने, क्योंकि कोको पाउडर डाला है। अगर हम बैटर के साथ मिक्स कर देंगे तो एक बैटर थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा बन जाएगा, एक पतला बन जाएगा। इस वजह से मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और डाला है। मैं एक बार कंसिस्टेंसी को चेक करूँगी, थोड़ा सा रनी होना चाहिए, मतलब रुक रुक के नहीं गिरना चाहिए। जैसे शहद गिरता है ना, एक तरीके का आकार बनाते हो, बिल्कुल वैसा वाला होना चाहिए जैसा हमारा पहला वाला बैटर है। ये मिक्सचर मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है अभी, ये देखिए रुक रुक के गिर रहा है, तो दो चम्मच के जितना दूध मैं अभी और ऐड करूँगी। अगर आप ऐसा नहीं करोगे ना कि एक में आपने दूध नहीं डाला और सीधे कोको पाउडर डाल के मिक्स कर दिया, तो केक का एक हिस्सा जो डार्क वाला है वो थोड़ा सा ड्राई बनेगा और जो वाइट वाला हिस्सा है वो थोड़ा सा मॉइस्ट बनेगा। तो केक हमारा समान तरीके से बेक हो, इस वजह से मैंने थोड़ा सा इसमें डाला दूध। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, दोनों की कंसिस्टेंसी ऑलमोस्ट सेम है। अब आप इस तरीके का भगोना या फिर आपके पास केक टिन है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों का साइज़ ऑलमोस्ट सेम है, तो मैंने यहाँ पे आज केक टिन का प्रयोग किया है। अगर आप ये ना करना चाहें, आप भगोने में करना चाहें तो आप उसे अच्छे से ग्रीस कर लें, या तो नीचे थोड़ा सा मैदा डस्ट करके आप वापस से पलट के झाड़ सकते हैं, या फिर आप नीचे थोड़ा सा बटर पेपर लगा सकते हैं। घर पे बटर पेपर बनाने की का तरीका मैंने जुगाड़ कई बार दिखाया है नॉर्मल पेपर के साथ अपने कराची बिस्किट वाली रेसिपी में। अगर आपको देखना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, या फिर ऊपर आई बटन के थ्रू भी आप जा सकते हैं। कराची बिस्किट वाले वीडियो में मैंने प्रॉपर बताया, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो मैंने केक टिन तो तैयार कर लिया अपना। इसमें हम सबसे पहले डालेंगे हमारा ये जो कोको वाला बैटर है वो इसे नीचे थोड़ा सा स्प्रेड कर लें। दोस्तों मेरा बैटर ना बहुत रनी नहीं है, मैंने जानबूझ के बहुत ज़्यादा रनी नहीं बनाया है क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। एक बार आपको डार्क वाला डालना है, फिर हल्का वाला डालना है, फिर बस सेंटर में डालना है, मतलब वो चीज़ सेंटर में होनी चाहिए जितनी बार आप स्पून से डाल रहे हो। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आपका शेप प्रॉपर नहीं आ रहा, क्योंकि बेक होने के बाद अंदर से बहुत अच्छा आएगा। मैं आपको लास्ट में कट करके भी दिखाऊंगी। ये देखिए बार बार मैं सेंटर में डाली हूँ तो जो बैटर है वो फैलता जा रहा है। जैसे हम तालाब में ऐसे पत्थर फेंकते हैं ना तो उसमें जैसे तरंगे बनती ना, बिल्कुल उसी तरीके से फैलता जाएगा। और इसी वजह से अंदर ज़ेबरा वाले स्ट्रिप्स भी बनेंगे लास्ट में। बीच बीच में आप इस तरीके से डैब भी कर सकते हैं ताकि अच्छे से फैल जाए, अगर नहीं फैल रहा है तो।
लास्ट में थोड़ा सा बैटर बचेगा तो मैं आपको कटोरी में छोटा सा कप केक भी इसी का बेक करके दिखाऊँगी। और कितना टाइम लगेगा तो तो ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, भगोने में, कटोरी में, किसी भी चीज़ में आप ये केक बेक कर सकते हैं, बस टाइमिंग और टेम्परेचर थोड़ा सा वेरी कर सकता है। ये देखिए मैं सेंटर में डाल रही हूँ, वही प्रोसेस मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, एक बार कोको वाला बैटर और एक बार नॉर्मल वाला बैटर। अभी तक आपको इसमें दोनों अलग अलग रंग के सर्कल दिखने शुरू हो गए होंगे, तो बस इसी की वजह से हमारे केक की बहुत अच्छी डिज़ाइन बनती है। टिन को पूरी तरीके से नहीं फिल करना है, थोड़ा सा केक को राइज़ होने के लिए हम जगह भी छोड़ेंगे, तो वो मैंने छोड़ दिया। थोड़ा सा बैटर बचा था तो मैंने वेस्ट नहीं करना। मैं ये नॉर्मल अपनी स्टील की कटोरी में बेक कर रही हूँ। इसमें इसको मैंने सिंपली नीचे घी से बस अच्छे से ग्रीस कर दिया ताकि केक बाद में निकल आए अच्छे से। ये देखिए वही सेम प्रोसेस मैं कर रही हूँ। आपको बार बार बैटर को रिपीट करना है, अल्टरनेट वे में आपको वो डालते रहना है। हमें इसे बहुत सुंदर बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस जैसा मैं बता रही हूँ आप वो चीज़ फॉलो करोगे तो आपकी डिज़ाइन अपने आप बनेगी। आप ट्राई करके देखिएगा और ट्राई करने के बाद आप मुझे आओगे यहाँ पे बताओगे भी, मुझे पता है। दोस्तों कढ़ाई मैंने प्री हीट करने रख दिया है मीडियम आंच पे। भी लोगों का ये केक बनेगा, मुझे प्लीज़ आके अपना फीडबैक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको कोई दिक्कत भी होती है तो आप डेफिनेटली उससे रिलेटेड क्वेश्चंस मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आप सभी को रिप्लाई करूँगी। और ये देखिए चाकू की मदद से लास्ट में मैंने इस तरीके से कर दिया, तो जो थोड़ी बहुत डिज़ाइन नहीं भी अच्छी लग रही है वो लास्ट में एकदम सुंदर सी लगने लगी। ऐसे आप भी करें। ये देखिए कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब कढ़ाई में मैंने स्टील का स्टैंड रखा है और अपना ये आ, केक का ट्रे हम रख देंगे और इसे ढक देंगे एकदम धीमी आंच पे करीबन 35 से 40 मिनट के लिए। ये जो बड़ा वाला केक है मेरा, ये आ, दोस्तों 40 मिनट में हुआ था। 35 मिनट में मैंने चेक किया था, अंदर से थोड़ा सा गीला सा निकला था हमारा चाकू, लेकिन 40 मिनट के बाद एकदम परफेक्टली क्लीन आया था। तो इसके बाद हमने कटोरी वाला भी बेक किया था, जिसे मुश्किल से 20 से 25 मिनट लगेंगे आपको धीमी आंच पे, क्योंकि इसमें बैटर कम है। तो कटोरी में अगर आप कप केक बनाना चाहते हैं इसी बैटर का, तो आपको 20 से 25 मिनट से ज़्यादा नहीं लगने वाले। कटोरी ठंडी हो चुकी है दोस्तों, इसे हम थोड़ा सा साइड साइड से ऐसे निकाल के पलट के एक बार पीछे से मारेंगे तो आराम से निकल आएगी। अच्छे से ग्रीस करना इसीलिए बहुत ज़रूरी होता है। और ये देखिए थोड़े से एफर्ट के बाद ये जो हमारा कटोरी वाला केक है बड़े आराम से बाहर निकल आया और ये बहुत ज़्यादा मॉइस्ट है दोस्तों। अगर केक बेक करने के बाद आपके केक के ऊपर एक हल्का सा क्रस्ट आता है, खैर मुझे तो वो क्रस्ट अच्छा लगता है, अगर आपको नहीं अच्छा लगता सॉफ्ट ऊपर से भी बनाना है तो केक बेक होने के बाद उसे कपड़े से ढक दें, किसी साफ़ कपड़े से, आपका केक ऊपर से सॉफ्ट बना रहेगा। अगर तब भी कड़ा हो जाता है तो थोड़ा सा आप पानी ब्रश कर सकते हैं ऊपर से, पानी या दूध, तो भी सॉफ्ट हो जाएगा तुरंत। तो ये थी आज की टिप।
ये केक गरम ही है दोस्तों आप लोगों के लिए, मैं अभी गरम पे ही इसे डीमोल्ड कर रही हूँ। साइड में एक बार चाकू को मैंने फेर दिया है, इसे ऐसे डीमोल्ड कर लेंगे। वैसे तो आ, केक को कट थोड़ा सा ठंडा होने के बाद किया जाता है, बट मेरे अंदर अभी इतना पेशेंस नहीं है। एक केक कटोरी वाला तो ठंडा हो गया है, लेकिन एक केक मुझे थोड़ा सा गरम गरम अभी खाने का मन हो रहा था, तो इस वजह से मैंने गरम पे ही उसे डीमोल्ड कर लिया। और इस तरीके से इसका पीछे से बटर पेपर भी हटा रहे हैं, जो कि घर वाले जुगाड़ के साथ नॉर्मल वो जो बच्चों की कॉपी आती है, आर्ट वाली जो बुक होती है, जो प्लेन पेपर होता है, उसके साथ बटर पेपर हमने बनाया था। इससे केक चिपकता नहीं है। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो वो जो मैदे वाला ट्रिक मैंने बताया था कि ग्रीस करने के बाद, नीचे ऑयलिंग करने के बाद मैदा डस्ट करके आप बर्तन को पलट लोगे तो भी आपका आराम से निकल आएगा। ये देखिए कितना बढ़िया हुआ है हमारा केक। गरम पे थोड़ा सा टूटता है तो मेरे हाथ से साइड से थोड़ा सा लग के टूट गया था, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। ये देखिए कट करके मैं अंदर से आपको दिखा दे रही हूँ कि इसे ज़ेबरा हम क्यों बोल रहे थे। ये देखिए बिल्कुल ज़ेबरा वाली स्ट्रिप्स बनी हैं। आप बस वो स्टेप्स सारे फॉलो करना जो मैंने बताया है, आपकी भी डिज़ाइन बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब हम बड़ा वाला केक कट करेंगे। यस, जो कि थोड़ा सा गर्म है, मुझे गर्म केक खाने में बड़ा मज़ा आता है। बिल्कुल परफेक्ट मीठा बना है दोस्तों, जितना चाहिए होता है। तो घर वाली चीनी के साथ मैदा, चीनी, बहुत ही नॉर्मल सी बेसिक सी चीज़ें मैंने बताई हैं, मिक्सी में बनाना सिखाया है, जो कि हम सभी के घर पे ऑलमोस्ट होता ही है। तो आप उस तरीके से ये बनाएं और इन्जॉय करें। इन केस अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप ग्रेनुलेटेड शुगर, मतलब जो मिक्सी होती है उसकी बजाय आप किसी बोल में पहले चीनी और दूध और जो शुरुआत में हमने मिक्सचर डाला था उसे तब तक फेंटना है आपको जब तक कि चीनी घुल ना जाए। बाकी जो स्टेप्स हैं वो सेम ही रहेंगे। ये देखिए कितना ज़्यादा एकदम कॉटन की तरीके से सॉफ्ट बना है। छोटा वाला ठंडा हो गया था इसलिए प्रॉपर अच्छे से दब रहा था। बड़ा वाला भी दोस्तों उतना ही सॉफ्ट बना है, बट गर्म है तो मुझे थोड़ा डर लग रहा है दबाने में क्योंकि टूट सकता है। बाकी बहुत ही अच्छा केक है, आप इसे ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। और इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई नए वीडियोज़ मैं अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस नहीं हो। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ। आप मुझे बताना ना भूलें कि अगली कौन सी रेसिपी आप मुझसे सीखना चाहते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट उसी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।